Hello everyone, welcome to the TGT PGT Adda247। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं EMRS DSSSB को लेकर के PGT computer science, और अगर आप टीजीटी की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जैसा कि दोस्तों आज ईद, तो सभी को सबसे पहले तो ईद की मुबारकबाद, और जीवन में हमेशा जो त्यौहार है, जो उत्सव है, वो हमेशा खुशहाली लेकर के आते हैं। तो हमेशा जब भी मौका मिले तो आपको इन त्योहारों के अंदर शरीक ज़रूर होना चाहिए। तो सभी को ईद की मुबारकबाद, और मुबारकबाद के साथ में ही शुरू करते हैं हम आज का ये सेशन। और ईद है तो फिर कुछ ना कुछ तो उपहार होना ही चाहिए। तो उपहार आपको मिलेगा adda247 की मोबाइल एप्लीकेशन पर 79% डिस्काउंट के साथ में, डबल वैलिडिटी के साथ में आपको Maha Pack है वो मिल रहे हैं। सबसे पहले आपको adda247 की मोबाइल ऐप डाउनलोड करनी है और फिर टीचिंग सेक्शन में टीचिंग Maha Pack के ऊपर जाना है। यहाँ पर C TET, D triple S B, E M R S, B P S C जितने भी आपके Courses हैं वो सारे के सारे इस Maha Pack में इंक्लूड है। खाली Courses ही नहीं, इवन आपके टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगी, ई बुक भी मिलेंगे और लाइव क्लासेस रिकॉर्डेड और रिवीजन बेस्ड सब कुछ मिलेंगे। कूपन कोड, उपहार प्राप्त करने के लिए कूपन कोड Y400 है वो यूज़ करना है। चाहे अगर आप DSSSB के कोर्स में भी एनरोलमेंट लेते हैं तो भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा Y400 coupon code use करने पर, या बीपीएससी या EMRS कोई भी आपके पास में आपका कोर्स हो तो उनमें सबके ऊपर है जो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट है वो Y400 से मिलने वाला है। तो सबसे पहले तो सभी दोस्त है वो एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर देते और फिर मैं क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए लेकर के आता। तो आइए दोस्तों, कंप्यूटर आर्किटेक्चर और ऑर्गेनाइजेशन को लेकर के आज मेरे पास में मेमोरी से रिलेटेड है वो बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आप लोगों के लिए मेमोरी को लेकर के। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने वो है the best mode of connection between device which need to send और receive large amount of data over a short distance is. आपसे पूछा जा रहा है मोड के बारे में, best mode of connection between device and which need to send और receive large amount of data over a short distance. तो आप किसका यूज करेंगे, बस का या सीरियल पोर्ट का या पैरेलल पोर्ट का या फिर और किसी चीज का? बताइए बताइए बताइए। आइसोक्रोनस पार्ट पोर्ट का यूज करेंगे, सीरीज सीरियल पोर्ट का या पैरेलल पोर्ट का या फिर आपके आ, बस पोर्ट का यूज करेंगे? बताइए फटाफट। राधे राधे, बिल्कुल। I have purchase teaching Mahapack, good, very good. चलिए बताइए बेटा, बिल्कुल सी आंसर दिया, सी आंसर है वो सही आंसर दिया है, पैरेलल पोर्ट का, पैरेलल पोर्ट का यूज करेंगे। अगर बात करें स्पीड की, स्पीड की बात करें तो पैरेलल पोर्ट की, पैरेलल की जो स्पीड है वो आपके सीरियल पोर्ट से क्या होती है, ज़्यादा होती है। पैरेलल पोर्ट के अंदर आप कौन कौन सी डिवाइसेज है वो कनेक्ट करते हैं, बेसिकली प्रिंटर का आप इस्तेमाल करते हैं, सीरियल पोर्ट में आप मॉनिटर है या वीडीयू है ये आप कनेक्ट करते हैं। तो पैरेलल ये सीरी, सीरियल पोर्ट है, ये आपके बिट को सीरीज वाइज सेंड करता है, बिट को, बिट को सीरियल वाइज है ना, सीरियल वाइज है वो सेंड करता है। जबकि ये है वो आपके डेटा बिट को, डेटा बिट को, डेटा बिट को कैसे सेंड करता है, पैरेलली सेंड करता है, पैरेलली सेंड करता है। तो इस वजह से आपके जो सबसे ज़्यादा लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा है वो आपको सेंड करना है तो आपके पैरेलल पोर्ट का इस्तेमाल किया जाएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the block transfer capability of the DRM is called. Block transfer capability है डीआरएम की। डीआरएम मतलब यहां पर क्या है, dynamic, dynamic random access memory, dynamic random access memory, dynamic random access memory है वो बेसिकली क्या है, रिफ्रेश सर्किट को फॉलो करती है, सिंगल ट्रांजिस्टर कैपेसिटर, इसीलिए मतलब कैपेसिटर है वो डिस्चार्ज होता है तो समय के साथ में मेमोरी सेल्स में डेटा को बरकरार रखने के लिए आपको वापस से क्या होना पड़ता है, उसको चार्ज करना ही पड़ता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि block transfer capability of DRM है वो ब्रस्ट मोड है या ब्लॉक मोड है या फर्स्ट पेज मोड है या फर्स्ट फ्रेम मोड के रूप में जाना जाएगा। तो ब्लॉक ट्रांसफर कैपेबिलिटी है वो फर्स्ट पेज मोड के रूप में जाना जाता है डीआरएम की, फर्स्ट पेज मोड के रूप में ब्लॉक ट्रांसफर कैपेबिलिटी है डीआरएम की, वो फर्स्ट पेज मोड के रूप में। सी आंसर बताया है, ये पहले वाले क्वेश्चन का है या इसका है भाई, फर्स्ट पेज मोड है ना, ब्लॉक ट्रांसफर कैपेबिलिटी। नेक्स्ट है, in general eight bit, eight bit parallel interface the INTR lines is connected to status and control unit या डीडीआर या रजिस्टर सेलेक्ट या नन ऑफ मेंटेन। देखो डीडीआर का मतलब यहां पर सीधा सीधा किससे है, double, double data rate, double data rate. अब देखो ये डबल डेटा रेट जो है वर्ड, वैसे ये आंसर नहीं है इसका क्योंकि एट बिट पैरेलल इंटरफेस के बारे में बात हो रही है, तो एट बिट पैरेलल इंटरफेस है वो बेसिकली दो चीज़ों के साथ में वर्क करता है, है ना। पैरेलल इंटरफेस है वो एक तो कंट्रोल यूनिट के साथ में, एक तो कंट्रोल यूनिट, तो कंट्रोल यूनिट वाला कौन सा है यहाँ पर, स्टेटस एंड कंट्रोल यूनिट है, वो आपका आंसर होगा ए ऑप्शन इसका राइट आंसर। तो लेकिन मैं डबल डेटा रेट के बारे में, डीडीआर रैम के बारे में बताना चाहता हूँ। ये आपके जो डीआरएम है, डीआरएम है उसके ही पार्ट है, एक तो एसडी रैम है, एक तो कौन सी है एसडी रैम है, एक आरडी रैम है, एक क्या है आरडी रैम है, और एक है DDR, DDR RAM, DDR RAM. तो जो डीआरएम है जिसको हमें रिफ्रेश, बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है मेमोरी सेल्स में आपके डेटा बरकरार रखने के लिए, तो एक ए जो है उसके ऊपर आपको आउटपुट है वो वन मिलेगा।
तो इसी चीज को सुधार करके दोनों एज पर आउटपुट मिल सके, इसलिए डीडीआर डबल डेटा रेट, इसीलिए इसको डबल डेटा रेट के रूप में जाना जाता है। दोनों एज के ऊपर आपको आउटपुट मिल सके। ये रोम्बस जो रैम है, रोम्बस रैम है, ये हाई डेटा ट्रांसमिशन के लिए यूज लिए जाती है। और एसडी रैम है, सिंक्रोनाइज डायनेमिक रैम है, वो अब यूज में लेना बंद कर दिया है। अभी फिलहाल जो हम जितने भी कंप्यूटर्स है उसके अंदर जो रैम यूज में लेते हैं वो डीडीआर रैम का ही यूज लेते हैं। देखो, the difference in the address and data connection between DRMs and SRM is, difference पूछा है data address and data connection को लेकर के, एड्रेस एंड डेटा कनेक्शन को लेकर के difference between DRM and SRM in term of address and data connection, that is the use of more number of pin in SDRMs या the requirement of more address lines in SDRMs या the use of buffer in SDRMs। देखो SDRM का है, DRM और SDRM के बारे में बात हो रही है। SDRM की फुल फॉर्म क्या है आपको अपने आप ही पता चल जाएगा। SDRM की फुल फॉर्म है synchronise dynamic random access memory. तो किसी भी चीज को सिंक करना है तो हमें किस, हम बेसिकली किसका सिंक कैसे करते हैं, सिंक भाई यही डेटा कनेक्शन को लेकर के है, तो एड्रेसेस को लेकर के है। The use of more number of pins in SDRM, तो मोर नंबर ऑफ पिन्स से एड्रेस और डेटा कनेक्शन का तो कोई लेना देना है नहीं। More address line, address line का भी लेना देना नहीं है। सिंक्रोनाइजेशन प्रोसेस के लिए आपको बफर है वो यूज करना ही पड़ेगा। सिंक्रोनाइज अगर आपको करना है, डेटा को सिंक करना है, तब आपको बफर का इस्तेमाल तो करना ही पड़ेगा। पिन्स, डेटा कनेक्शन या एड्रेस को लेकर के पिन्स का कोई लेना देना नहीं है, और लाइंस का भी, एड्रेस लाइन का भी कोई लेना देना नहीं है, है ना, लाइंस का भी कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट है the duration between the read and the M M F C signal is access time या लेटेंसी या डिले या साइकिल टाइम। रीड एंड, भाई देखो आपको एक छोटी सी बात है वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। एक होता है सीक टाइम, एक होता है आपके, एक होता है लेटेंसी टाइम, और एक होता है आपके एक्सेस टाइम। तीन टाइम होते हैं, तीन टाइम। एक होती है ट्रांसफर रेट, है ना। तो ड्यूरेशन के बारे में बात हो रही है यहाँ पर। Read and M M F C signal is access time होगा, लेटेंसी डिले, डिले तो होगा नहीं। लेटेंसी टाइम क्या होता है, लेटेंसी टाइम है वो आपके जो आपके रीड और राइट का जो, रीड एंड राइट का जो टाइम है, रीड एंड राइट का जो टाइम है, रीड एंड राइट का जो टाइम है वो आपके लेटेंसी टाइम है। साइकिल टाइम है ये एमएमयू के द्वारा हैंडल होता है, है ना। और जब डिले होता है, जो इसके बारे में हमने बात की थी मेमोरी जो साइकिल को लेकर के, मेमोरी साइकिल को लेकर के, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर ड्यूरेशन के बारे में बात हो रही है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, एक्सेस टाइम होगा।
एक होता है सीक टाइम। सीक टाइम क्या होता है? सीक टाइम जब डेटा है वो हेड के अंडर आता है, जैसे ये मान लो आपका प्लेटर है, इस जगह आपका डेटा है, इस जगह आपका क्या है, हेड है, तो यहाँ से डेटा यहाँ तक आएगा, तो यहाँ से आने में, यहाँ तक आने में लगा समय है वो आपके सीक टाइम है, ये आपके सीक टाइम है। फिर ये डेटा है वो रीड और राइट होने लगा, रीड और राइट, तो वो लेटेंसी टाइम हो गया। और ड्यूरेशन है वो वो आपके किस रूप में जानी जाएगी, आपके एक्सेस टाइम के रूप में जानी जाएगी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, एक्सेस टाइम है वो करेक्ट आंसर होगा। A dash is use to restore the content of the cell. किसका यूज करेंगे रीस्टोर करने के लिए content of the cell? Sense amplifier का, रिफ्रेश काउंटर का, रिस्टोरर का या नन ऑफ मेंटेन का? रिस्टोर करना है कंटेंट ऑफ सेल, तो आप किसका यूज करेंगे? रिस्टोर करना है आपके कंटेंट को, कंटेंट ऑफ सेल को रिस्टोर करने के लिए। सेंस एम्पलीफायर, तो एम्पलीफायर का यूज तो एम्पलीफिकेशन के लिए किया जाता है, रिस्टोरिंग के लिए एम्पलीफायर है वो कहीं पर भी अपना योगदान नहीं देगा। रिस्टोरर नहीं, रिफ्रेश काउंटर का यूज करेंगे हम लोग। A refresh counter is use to restore the content of the cell. Yes, बिल्कुल सिक्स में बी आंसर बताया आनंद, वेरी गुड, बिल्कुल correct answer, very good, good good and great answer. देखो अभी अभी हमने बात की थी यहाँ पर एक्सेस टाइम को लेकर के, लेटेंसी टाइम को लेकर के, साइकिल टाइम को लेकर के, मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट, जब एक प्रोसेस के खत्म होने के बाद दूसरी प्रोसेस में जो डिले है वो साइकिल टाइम को भी डिनोट करता है। ये अपने प्रीवियस क्लासेज है उनमें भी ये चीज़ें देखी थी। तो साइकिल टाइम को लेकर के एक मेरे पास में क्वेश्चन है, the minimum time delay between two successive memory, two successive memory operation is. ये मैं मैंने क्वेश्चन है वो आपको पहले भी आपको करवाया है, ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको करवाया है। Time delay between two successive memory read operation is cycle time, latency, delay या नन ऑफ द मेंटेन. ये तो बताओ सही से आंसर, ये तो इसका तो सही से आंसर बताओ गाइस, फटाफट देखें। और अभी तक जिन्होंने है ना भाई यार सेशन को लाइक नहीं किया है वो सेशन को लाइक भी कर दो यार, एक छोटा सा काम भी तो करना है, कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। देखो मैंने कर दिया है, पंद्रह बीस लोग देख रहे हैं और तीन ही लाइक है सिर्फ, ये तो गलत बात है ना। पंद्रह बीस लोग देख रहे हैं और तीन ही लाइक है तो गलत बात है। तो minimum time delay between two successive memory read operation that is cycle time, time delay. ये मैंने डायग्राम बना करके भी आपको एक बार बताया था, है ना। The time taken to transfer a word to data to और from the memory is called access time, cycle time, memory latency या नन ऑफ मेंटेन। अभी देखो साइकिल टाइम के बारे में बात हो गई, दो सक्सेसिव जो आपके सक्सेसिव को लेकर के साइकिल टाइम को लेकर के बात हो गई हमारी, एक्सेस टाइम को लेकर के बात हो गई। अब लेटेंसी को लेकर के बात कर लेते हैं, किसको लेकर के बात कर लेते हैं, लेटेंसी को लेकर के। तो कर लो, देखें ये रहा। <laughs> आने दो आंसर। यहां पर क्या पूछा, the time taken transfer to a word of data over from the memory is called as access time, cycle time, इनके बारे में बात हो चुकी है ऑलरेडी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका यहाँ पर, मेमोरी लेटेंसी या लेटेंसी के रूप में जाना जाता है। लेटेंसी जो होता है, लेटेंसी जो होता है, है ना, आप इसको एक्सेस टाइम को, है ना, एक्सेस टाइम को एक और चीज से भी आप डिनोट कर सकते हैं। एक्सेस टाइम को, एक्सेस टाइम को, एक्सेस टाइम को एक और चीज से भी आप यहाँ पर डिनोट कर सकते हैं। एक्सेस टाइम को, एक्सेस टाइम को लिख सकते हैं आप seek time, seek time plus latency, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। एक्सेस टाइम है वो सीक टाइम और लेटेंसी दोनों टर्म में भी आपको बताया जा सकता है, है ना। MFC is used to issue a read signal या signal to device that the memory read operation in completed या signal the processor the memory operation is completed या assign a device to perform a read operations. आराम से पढ़ो, एमएफसी के बारे में पूछा गया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, मजेदार सा। तो बताओ देखिए फटाफट, मेमोरी लेटेंसी, यस यस। तो देखो अगर मैं बात करूं आपके आ, किसको लेकर के, एक्सेस टाइम को लेकर के, तो वो आपके आ चुका है एक्सेस टाइम, है ना। बताओ बेटा एमएफसी जल्दी जल्दी बताओ देखें, और एक बार सभी साथी है वो प्लीज लाइक कर दीजिए, है ना। फटाफट देखें जल्दी जल्दी क्वेश्चन आराम से पढ़ करके आराम से बताओ देखें। मेमोरी नाइन में डी बता रहे हैं, मेमोरी बी बता रहे हैं, कुछ कुछ डी बता रहे हैं, कुछ बी बता रहे हैं, कुछ डी बता रहे हैं। पहले तो मुझे ये बताओ एमएफसी की फुल फॉर्म क्या होगी, एमएफसी की फुल फॉर्म क्या होगी, फिर उसके बाद में आपको पता चलेगा एमएफसी की फुल फॉर्म क्या होगी, एमएफसी है क्या चीज, एमएफसी है क्या चीज। अब देखो, अब सही बताना शुरू किया है, अब सही बताना शुरू किया है। एमएफसी है क्या चीज, एमएफसी है क्या चीज, एमएफसी की फुल फॉर्म क्या होगी। करंट ऑपरेशंस को लेकर के है, करंट ऑपरेशंस को लेकर के, करंट ऑपरेशन है वो नाइन में सी बता रहे हैं, बिल्कुल। एमएफसी है आपके memory function complete, memory function complete, memory function complete के रूप में इसे जाना जाता है, मेमोरी फंक्शन कंप्लीट के रूप में जाना जाता है। तो signal to device that memory read operation complete, memory read operation complete नहीं होगा, है ना। इशू ए रीड सिग्नल नहीं होगा, signal the processor, signal the processor, signal the processor the memory operation is complete, signal the processor memory function complete, memory function complete को यहां पर शो कर रहा है, है ना।
तो यहाँ पर सी ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है the S D R M perform, S D R M है, देखो हमेशा एक तो एस आर एम और एक एस डी आर एम, इनमें हमेशा आप कंफ्यूज रहते हैं हमेशा। ये जो है, ये जो पार्ट है वो डी आर एम का पार्ट है, डी आर एम मेमोरी है ये, ये स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी है। तो S D R M perform operation on the rising edge of the clock या falling edge of the clock या middle state of the clock या आपके transition transition state of the clock. बताइए, S D R M perform operation rising edge at the of the clock होगा या falling edge the of the clock होगा या middle state of the clock होगा। देखो आपको पता है सिर्फ डीडीआर, जो डीडीआर रैम है, डीडीआर रैम है, डीडीआर रैम, डीडीआर रैम है, ये बोथ एंड पर, बोथ एज पर, बोथ एज पर आपको आउटपुट देगी, बोथ एज पर, बोथ एज पर आउटपुट देगी, चाहे वो राइजिंग हो, चाहे वो राइजिंग हो, राइजिंग हो या फिर फॉलिंग हो, या फिर फॉलिंग हो। और एसडीआरएम है वो ओनली राइजिंग एंड पर, राइजिंग एंड पर ही आपको आपके परफॉर्म करेगी ऑपरेशंस को, केवल और केवल राइजिंग एंड पर। अगर डीडीआरएम के बारे में बात करें तो बोथ बोथ एज पर आपको यहाँ पर ऑपरेशन को परफॉर्म करेगी। तो करेक्ट आंसर आपके ट्रांजिशन स्टेट नहीं होगा भाई, है ना। दो ही तो एज है भाई, रैम है वो राइजिंग एंड पर कर रही है, आपके आउटपुट दे रही है, इसीलिए तो इसे जो डीआरएम है इसको रिफ्रेश होने की रिक्वायरमेंट होती है बार बार, है ना। बोटलनेक, बोटलनेक के बारे में पूछा है, dash is the bottleneck when it come computer performance, memory access time, memory cycle time, delay या लेटेंसी। बोटलनेक के बारे में पूछा है, बोटलनेक होता क्या है, बोटलनेक के बारे में कोई साथी बताएगा? ये किसी परफॉर्मेंस को लेकर के है। ए ऑप्शन दे रहे हैं Deepak Chaudhary, very good, Chandra good, Smriti Chandra, Anand good good. देखो बोटलनेक का मतलब है सीधा सीधा यहाँ पर बोटलनेक का मतलब क्या है कि प्रोसेसर के जो प्रोसेसिंग स्पीड को लेकर के, इंस्ट्रक्शंस को प्रोसेस करने को लेकर के, है ना। और जो हमने यहाँ पर दो सक्सेसिव दो सक्सेसिव जो आपके ऑपरेशंस थे उनको लेकर के हमने यहाँ पर साइकिल टाइम को मिनिमम डिले के बारे में बात की थी, है ना। तो minimum delay between successive memory read, तो मिनिमम डिले है वो कब होगा? मिनिमम डिले जब आपके एग्जीक्यूशन है इंस्ट्रक्शंस का वो फास्ट होगा, फास्ट एग्जीक्यूशन होगा, फास्ट एग्जीक्यूशन होगा तभी तो मिनिमम डिले है वो आपको देखने को मिलेगा। तो जो बोटलनेक है वो क्या है?
कंप्यूटर परफॉर्मेंस को लेकर के। तो memory cycle time is the bottleneck. Memory cycle time, दो सक्सेसिव ऑपरेशंस है उनके बीच में जो डिले कम हो रहा है उसको लेकर के है। तो the processor can execute instruction faster than they are fetches, hence cycle time is the bottleneck of, cycle time is bottleneck for performance. Cycle time जो है वो ही बोटलनेक है आपके, cycle time. Very good, very good, cycle time. Next है DDR SDRM perform faster data transfer by integrating the hardware, transferring on both edge, improving the clock speed या इंक्रीज द बैंडविड्थ। अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने इसके बारे में बात की थी, अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने इसके बारे में बात की थी, थोड़ी देर पहले, just just a minute, just a minute, थोड़ी देर पहले ही हमने बात की थी। DDR SDRM perform faster data by, क्यों क्यों यहां पर मैंने बताया था कि एसडीआरएम है वो राइजिंग एंड पर ही आपको ऑपरेशन परफॉर्म करेगी, जबकि डीडीआर है वो आपके बोथ एज पर, राइजिंग और फॉलिंग दोनों पर आपकी क्या करेगी, परफॉर्म करेगी, ऑपरेशन परफॉर्म होंगे। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर मैं क्या लगा दूं, करेक्ट आंसर क्या लगा दूं मैं यहाँ पर, करेक्ट आंसर क्या लगा दूं? नहीं जी, बारह में सी क्यों लगा रहे हो, इम्प्रूव इम्प्रूविंग क्लॉक स्पीड क्यों लगा रहे हो, ट्रांसफरिंग ऑन बोथ एज लगाओ ना आप। अभी अभी तो बात हुई थी हमारी थोड़ी देर पहले, इतने जल्दी आप भूल गए, इतने जल्दी आप भूल गए, ये कैसे काम चलेगा बताओ। The logical address generated by CPU are mapped on to physical memory by relocation register, TLB, MMU या none of maintain. B option, very good. ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको करवाया है, ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको करवाया है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। थोड़ा स्पीड से चलो देखें, थोड़ा स्पीड के साथ चलो ताकि हम और ज़्यादा क्वेश्चन है वो कर पाएँ। जल्दी जल्दी बताओ देखें। The logical address generated by the CPU are mapped on to physical memory by relocation register, TLB, MMU या नन ऑफ द मेंटेन। क्या होगा भाई, क्या आंसर करने वाले हैं हम लोग? The logical addresses generated by the CPU are mapped on to memory, physical memory, है ना, तो वो MMU, memory management unit, memory management unit, इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, MMU, very good. Improve the data retrieval rate, improve the data retrieval rate, the memory is divided into two banks, या the hardware is change, या the clock frequency is increase, या none of maintain. Data retrieval है वो रेट इंप्रूव करना है तो <clears throat> क्या करेंगे, the memory divided into two banks, या हार्डवेयर इज चेंज, या क्लॉक फ्रिक्वेंसी इज इंक्रीज, तो क्या करना होगा?
डेटा रिट्रीवल है तब उसके लिए आपको मेमोरी को दो पार्ट में, दो बैंक्स में डिवाइड करना पड़ेगा। हार्डवेयर चेंज करने से आपकी डेटा रिट्रीवल स्पीड बढ़ेगी नहीं, क्लॉक फ्रिक्वेंसी से इंक्रीज नहीं होगी। कॉल क्लॉक फ्रिक्वेंसी से, क्लॉक फ्रिक्वेंसी से आपके एक्सेसिंग और फेचिंग, एक्सेसिंग और फेच, फेचिंग है, ये आपके परफॉर्मेंस है इंप्रूव होगी। लेकिन अगर आपको डेटा रिट्रीवल रेट है उसको इंक्रीज करना है तो मेमोरी को दो बैंक्स में डिवाइड करना पड़ेगा। Memory is divided into two banks, है ना। A sixteen into eight, sixteen into eight organization of memory cell can store up to, up to पूछा है यहाँ पर, अप टू पूछा है, up to, up to two fifty six bit या एक हज़ार चौबीस बिट या पाँच सौ बारह या एक सौ अट्ठाईस, क्या होगा आंसर? तो यहाँ पर भाई सिक्सटीन इंटू एट ही दिया हुआ है, तो अप टू एक सौ अट्ठाईस बिट है, वही आपके ऑर्गेनाइजेशन होगा of memory cells can store, है ना। 128, यस, 126 नहीं, 128, यस। नेक्स्ट है to organize large memory chip we make use of integrated chip, upgraded या मेमोरी मॉड्यूल या none of the maintain. Large memory chips we make use of, large memory chip we make use of integrated chip है वो तो आपके सर्किटरी में होगा, अपग्रेडेड हार्डवेयर है तो लार्ज मेमोरी चिप्स के लिए अपग्रेडेड हार्डवेयर का क्या लेना देना, ये तो सीपीयू की परफॉर्मेंस को है वो बढ़ाने का काम करेगा। यहाँ पर आपको लार्ज मेमोरी चिप के लिए आपको मेमोरी मॉड्यूल्स का है वो यूज करना पड़ेगा, memory modules, memory modules, yes, A answer, very good, memory modules, good good. Circuit that can hold their state as long as power is amplify, uh, applied is dynamic memory, static या रजिस्टर या caches. Circuit that can hold, can hold their state as long as power is applied is, जब तक पावर है वो मिल रहा है, तो जब तक पावर है वो मिल रहा है तब तक आपके एक ऐसा सर्किट के बारे में बात हो रही है। तो ये तो देखो, ये तो आपके, ये तो होल्ड नहीं कर सकता क्योंकि ये रिफ्रेश सर्किट को, ये रिफ्रेश सर्किट को नियोजित करता है, रिफ्रेश सर्किट है उसको, उसको परफॉर्म करता है, तो ये होगा नहीं। रजिस्टर है वो आपका कोई किसी भी टाइप का रजिस्टर सर्किट है नहीं। केस मेमोरी है, ये भी आपके सर्किट नहीं है, है ना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, स्टैटिक मेमोरी। ये आपके एसआरएम, ऐसा एसआरएम स्टैटिक मेमोरी, इसके अंदर क्या होता है, इसमें हम फ्लिप फ्लॉप का यूज लेते हैं। किसका यूज लेते हैं, फ्लिप फ्लॉप का। और फ्लिप फ्लॉप बनाने के लिए हम 4 से 6 ट्रांजिस्टर का यूज लेते हैं, चार से छः ट्रांजिस्टर का यूज लेते हैं, चार से छः ट्रांजिस्टर का, है ना। इसलिए मतलब डेटा को होल्ड करने के लिए, मेमोरी सेल्स में डेटा बनाए रखने के लिए आपके किसी भी टाइप का रिफ्रेशिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो ये वो सर्किट है, then then can hold their state as long as power is applied is that is static memory. The SRMs are basically used as register, cache, TLB या बफर। एसआरएम है वो बेसिकली यूज की जाएगी या यूज की जाती है। तो एसआरएम है वो यूज की जाती है आपके किसमें, देखो एक तो एलईडी के अंदर यूज की जाती है, एक आपके प्रिंटर के अंदर यूज की जाती है, एक आपके नेटवर्किंग डिवाइसेज है उनमें यूज की जाती है, नेटवर्किंग डिवाइसेज है उनमें एसआरएम का यूज किया जाता है। तो इनमें इनके इनके जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं वो क्या रजिस्टर्स को शो कर रहे हैं या टीएलबी को या बफर को, किसको शो कर रहे हैं? इस इनके बेसिक जो प्रिंसिपल्स है वो केच को, है ना। तो एसआरएम है वो आपके SRM are basically used as a cache, cache memory की तरह यूज की जाती है, केच मेमोरी की तरह। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, केच होगा आपके, है ना। नेक्स्ट है the advantage of CMOS SRM over over the transistor ones is. CMOS SRM का एडवांटेज क्या है ट्रांजिस्टर वाली के ऊपर? भाई चार से छह ट्रांजिस्टर आप यूज ले रहे हैं, वहां आप सीमोस यूज ले रहे हैं, तो वहां पर आपके जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है वो सही तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ पर एडवांटेज लो कॉस्ट का होगा या हाई एफिशिएंसी का होगा या आपके हाई ड्यूरेबिलिटी का या लो पावर कंजप्शन को लेकर के। सीमोस और ट्रांजिस्टर ये है आपके सर्किट इंटीग्रेटिंग, है ना, या वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन के अंदर ये चीज़ें हैं वो डिफाइन की जाती है वीएलएसआई के अंदर। तो यहाँ पर कॉस्ट को लेकर के तो कोई इश्यू नहीं है, एफिशिएंसी है वो सर्किटरी से नहीं मिलेगी, यहाँ पर लो पावर कंजप्शन को लेकर के हम एडवांटेज है वो शो कर सकते हैं। लो पावर कंजप्शन, पावर है वो थोड़ा कम लगेगा क्योंकि पावर डिस्ट्रीब्यूशन है वो सही तरीके से हो जाएगा जब आप सीमोस एसआरएम है वो यूज लोगे तब, है ना। Low power consumption, very good. The address line multiplexing is done using MMU या मेमोरी कंट्रोल यूनिट या पेज टेबल या overlay generator. Address line multiplexing using, देखो एमएमयू से तो होगी नहीं, memory control unit, page table, page table का एड्रेस लाइन मल्टीप्लिके ये मल्टीप्लेक्सिंग से कोई लेना देना नहीं है। तो अब इन दोनों में से आपको आंसर देना है, मेमोरी कंट्रोल यूनिट या फिर ओवरले जनरेटर। तो address line multiplexing sorry multiplexing is done using by memory control unit, MCU, MCU memory control unit.
एमसीयू है वो रिड्यूस, उसके ये मेमोरी कंट्रोलर है, ये मल्टीप्ल मल्टीप्लेक्सिंग में क्या होता है, मल्टीप्लेक्सिंग में क्या होता है, कोई साथी बताएगा मल्टीप्लेक्सिंग में क्या होता है? मेमोरी कंट्रोल कंट्रोलर यूनिट में मल्टीप्लेक्सिंग में क्या होता है, जो एक्सटर्नल कनेक्शंस है, है ना, उनको रिड्यूस करने का काम होता है। मल्टीप्लेक्सिंग में क्या होता है, मल्टीप्लेक्सिंग में क्या होता है, मल्टीप्लेक्सिंग में जो एक्सटर्नल एक्सटर्नल कनेक्शन है, एक्सटर्नल कनेक्शन है उनको रिड्यूस करने का काम होता है, एक्सटर्नल कनेक्शन को रिड्यूस करने का, है ना। तो यहाँ पर एमसीयू है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। To reduce the number of external connections required we make use of demultiplexer, multiplexer या encoder decoder. To reduce the number of external connection required we make use of, reduce the external connection, yes बताइए guys, very good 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 good, <coughs> multiplexer, very good. ये अभी भी बात हुई थी। To reduce the number of external connection required we make use of multiplexer, B option है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। Rhombus is better than the other memory chip in term of efficiency, speed operation, wider bandwidth या ऑल ऑफ मेंटेन। देखो RD RAMs, RD RAMs, RD RAM है ये आपके किसका पार्ट है, डीआरएम का ही पार्ट है। रोम्बस कॉर्पोरेशन है उसका मालिकाना हक है इसके ऊपर। High data transmission, high speed, high data जो आपके वीडियो कैप्चर कार्ड है, है ना, जो वीडियो कैप्चर कार्ड है, वीडियो कैप्चर कार्ड है, या मान लीजिए आपके फायरवायर, फायरवायर को जो आपके फायरवायर की स्पीड को जो एनहांस करती है वो रैम यही है। तो रोम्बस है वो बेटर है अदर जो मेमोरी चिप, एफिशिएंसी को लेकर के नहीं, स्पीड ऑपरेशन को लेकर के। एफिशिएंसी तो है ही, डीआरएम की भी अपनी खुद की एफिशिएंसी अलग है, एसआरएम की अलग है, एफिशिएंट तो है इसीलिए तो हम यूज ले रहे हैं, है ना, नहीं तो यूज ही क्यों लेते बताओ। तो अदर मेमोरी चिप में जो डिफरेंस होगा इनको लेकर के तो वो होगा स्पीड ऑपरेशन को लेकर के अदर मेमोरी के अंदर, है ना। नेक्स्ट है आपके पास में the type of signalling used in rhombus. Type of signalling, भाई रेम्बस रोम्बस रैम है उसमें किस टाइप की सिग्नलिंग सिग्नलिंग यूज होती है, तो सीएल के नहीं, डिफरेंशियल सिग्नलिंग का, डिफरेंशियल की वजह से ही इसकी स्पीड है, इसकी स्पीड है वो आपके एनहांस होती है, इसकी स्पीड है वो एनहांस होती है, डिफरेंशियल सिग्नलिंग की वजह से ही स्पीड इसकी बढ़ती है। The processor must take into account account the delay in accessing is the accessing the memory location, such memory are called delay integrated या asynchronized memories या synchronized memories या isochronous memories। बताओ यहाँ पर processor must take into account the delay, account the delay in access, access में डिले को लेकर के मेमोरी लोकेशंस को सच मेमोरीज है वो किस टाइप की मेमोरीज के रूप में जानी जाएगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
बाईस में स्पीड और बैंडविड्थ दोनों होगा, बैंडविड्थ का कोई लेना देना नहीं है भाई, डेटा ट्रांसफरिंग स्पीड है वो आपके वायर से है ना। तो यहां पर क्या बोला जा रहा है, यहां पर क्या बोला जा रहा है, the processor must take into account the delay in एक, मतलब एक्सेस में डिले को लेकर के मेमोरी लोकेशंस को, ऐसी मेमोरी है वो डिले इंटीग्रेटेड तो जानी नहीं जाएगी, और अगर डिले हो रहा है तो सिंक्रोनाइज और आइसोक्रोनस नहीं होगी, एसिंक्रोनाइज मेमोरीज के रूप में उसे जाना जाएगा। बी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, एसिंक्रोनाइज है ना, डिले के बारे में बात हो रही है। The rhombus require specially designed memory chip similar to S R M, S D R M या डी आर एम या डी डी आर एम। रोम्बस है वो भाई देखो स्पीड कब बढ़ेगी, एक हमने बात की थी डी डी आर को लेकर के, डी डी आर को लेकर के बात की थी, स्पीड कब बढ़ेगी, जब दोनों एंड पर आपको क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा, है ना। तो ये रोम्बस जो है आर डी रैम्स वो एस और एस डी रैम से तो इसका कोई लेना देना नहीं है। अब जैसे डी डी आर रैम है तो वो डी आर एम का ही तो पार्ट है, तो डी आर एम के पार्ट में आपके एस डी रैम है, एस डी रैम है वो इसका पार्ट हो गया, ये तो डिफरेंट हो गया अलग। और आर डी रैम है वो भी आपके आर डी रैम है वो डी आर एम का पार्ट हो गया, और डी डी आर है वो भी आपके किसका पार्ट हो गया, डी डी आर रैम है वो भी आपके डी आर एम का पार्ट हो गया। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया आपके, ये किससे सिमिलर है, डी आर एम से सिमिलर है आपके, है ना, ठीक है। तो ये थे 25 क्वेश्चन, उम्मीद है कि आपको पसंद आए होंगे सारे के सारे क्वेश्चन। यस और नो के साथ मुझे बताइए। स्मृति चंद्रा, दिनकर और खुशबू कुमारी जी, अंजलि रानी जी। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग से और बहुत ही मज़ेदार से क्वेश्चन आप लोगों के लिए, यस, है ना। तो अब मैं फिर से आपके एक छोटी सी चीज़ बताना चाहता हूँ। देखो आपके पास में हर टाइप का मौका है। एक तो है बीपीएससी, बीपीएससी को लेकर के अभी एक न्यूज़ भी आई है जो जून के फर्स्ट वीक के बाद आपके एग्ज़ाम होने की न्यूज़ चल रही है। बीपीएससी के बाद EMRS की वैकेंसी आपके सर पे है, है ना, उस टाइम प्रिपरेशन नहीं होगी। D triple S B, D triple S B की जो वैकेंसी है वो आपके सर पे है। तो तीनों के अंदर तीन ऑप्शन है आपके पास में, और तीन ऑप्शन के लिए आपको सिर्फ एक ही रथ पे सवार होना है, एक ही रथ पे सवार होना है, और वो रथ है adda247 की मोबाइल ऐप। आप अगर टीचिंग Maha Pack में एनरोल कर रहे हैं अपने आप को, तो आप Y four hundred coupon code use कीजिए, Y four hundred test series, e book, live classes, ये सब कुछ आपको इसमें मिलेगी। उसके अलावा अगर बात करें हम लोग यहाँ पर टीचिंग एग्जाम में, तो डी ट्रिपल एस बी के लिए अलग से अपना बैच है, संकल्प बैच, बिहार शिक्षक भर्ती के लिए और EMRS PGT के लिए, तीनों अलग अलग बैचेज है वो अवेलेबल है। DSSSB के लिए जो अपना बैच है वो संकल्प बैच है, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसके ऊपर भी आप Y400 coupon code लगाएंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। अगर बात करें हम लोग यहाँ पर बिहार शिक्षक भर्ती के लिए, तो यहाँ पर भी Y400 coupon code लगाने पर ये कंप्यूटर साइंस का ही बैच है, आप Maha Pack भी ले सकते हैं, इसके ऊपर डबल वैलिडिटी मिलेगी और अभी सस्ते में भी मिल रहा है। बीपीएससी अगर टारगेट है आपका। अगर बात करें हम लोग इधर पीजीटी को लेकर के, है ना, तो पीजीटी को लेकर के भी यहाँ पर आपको लक्ष्य बैच है वो देखने को मिलेगा। लक्ष्य बैच पीजीटी को लेकर के, इंग्लिश, हिस्ट्री और ये रहा, ये रहा आपका इधर लक्ष्य बैच, ये रहा, इस पे भी आप Y400 है वो कूपन कोड लगा सकते हैं, है ना, ठीक है।